मैंने तो लाखाइं गोडगा आ अगया, ते लाखाइं बेच्चगा कीमत लेंदे बाला जे जानता है गोड़े की कदर नू तो फिर इसकी कीमत नहीं पुछदा ऊ और कीमत था जे कोई करोडर पिये दा भी गोड़ा खरीदा है ता उदीवी कोई कीमत नहें अगे तो मेना था, जे कोई बच्चा किसे दे आखे ना लागे दा तो बजुर्ग कहते सी, तो साड़ा नूगरा लिकले है, तो अज ता नूगरे दी मौल पाए गया, और जेड़ा बला मानसा है, उसकी कदर गाडगी भाई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन आल पे कर दे, ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाएं, धन्यवाद किसान भाईयों आज की वीडियो बेहत खास होने वाली है, क्यूंकि आज हमारे साथ स्पैशल गैस्ट महंत जी जुड़े है, नमस्कार मेरा नाम जुगनु शर्मा है, घोडियों का शौक रखते है और एक घोडी विकाओ भी है, तो कबसे ये शौक रखते हैं, और कितने जूक रहे हैं, कौन सी नसल है, बात करेंगे हमारे साथ महांजी है, महांजी आपका स्वागत है हमारे चैनल में। मारा नाम सीरमहंत है और कर्सान बाईयां को सबको मेरी निम्षकार है और ममार्क बाद भी है कर्सान बाईयानू जो कर्सान मजदूर एकता दिल्ली देविच रहा उसका बहुत हच्छा बहुत हच्छा रेजल्ट आया और भर्दान मंतरी सादे नरिंदर मुद्धी जी जिना ने बहुत सोणी सोच सोची और कर्सान बाईयां का मोर्चे फथाय होया और इन दे कर्सान दे मजदूर दे पबलक दे एकते दि जित्तो ही जो तीन कनूर लेते सी सरकार ने यो कनूर नू रद कीता गया तो आसी ब्रदान मंतरी के भी बहुत रणी हैं और आसी कर्सान मोर्चा और देश बास सेगादे भी बहुत रणी हैं के जिनन निशांती बना के रखी और एक साल जांग लड़के तो ओ आपका जो शर्त रखी थी ओ आपकी शर्त बना के शड़ी और एक ते की जित्त होई हैं और बहुत हच्चा होया हैं तो करसान भाई आपके बच्चे दे विच्चाँ उनगे और सानू इसकी बड़ी फूची होएगी क्योंकि हर अनसान दे घर शादी, कोई बच्चे दी, कोई बच्ची दी शादी करनी और हर बंदे दा करसान गेर हर मजदूर दा कम रुक्या होया था तो आज हुन साड़े कम खुल जानेंगे और हर बापारी का कम खुलेगा जद करसान घरे ओवेगा तो ब्याशा दिना भी चलेगा और साधी वी रिजकरोटी चलेगी और असी बहुत खोश हैं बहुत खोश हैं अच्छे बड़ी जबर्दस सवारी की आपने घोड़ी पे चड़के हना कमाली कर दिया तो बाबाजी शौक कैसे और कबसे मतलब रख रहे हो ये शौक गोड़ी जे शौक तो मेरा प्राणा है जे तो साड़े घर जम चीजा है क्योंकि मैं एक मरदाने का बच्चा हूं मुसल्मान म्रासंगा दा बच्चा तो मेरा प्याओ दादा पहला तो गोड़गा रखदा और जो मेरा बाब था वो बहुत ही मन्या प्रवन्या कोच था मन्या प्रवन्या हकीम था गोड़यां का तो बच्चपण में ये गोड़े साड़े घर पढ़ते सी तो असी ये ना गोड़यांची पढ़े और गोड़यांची चड़ना सिख्या और गोड़यां देवे ची त पिछला माई बाफ वाला तो मैं जद एस पंथनू पनालया किनर समाज देवे चायानू पहंती चाली साल हो चले पहंती साल सानू तो फेर असे दर मतलब आके आप दे गार एथे भी गोडगा रख लेगा तो होण ए गोडगा दा पंदरा साल होगे मैंनू रख लेगा नू औ अवर इनना का छौक है ना तह इनन था भाख में थो काटधा है और zat पर मेरी एक बात होगी शर्माजी कि समनगे वाला कोई नहीं जदो कोई समनगे बाला ना होगे तो ओ धो फिर आपका दिल दुखी होता है क्यों कि समनगे वाले आंदी खमी हैँ खान वाले जदा है सामन वाले गाट्टा है तो ये तो चतो पेर कोड़ा थे भाद्धा है तो चतो पेर ने खरखरा परे चतो पेर ने मुँते हाथ परे तो ये चौगणा मतलब रात दिन चबाद्धा गोड़ा अच्छा तो उमर भी काफी ओ गई है मैं तो आज भी यह हुई सोच दे हैं कि असी जवान है ज़दो तिकर दिल जवान है अनसान का, तो उदो तिकर अनसान जवान ही होता है, अधे घोड़ा ते मर्द बुड़ा नहीं होते हैं, क्योंकि जो जो खरका मिलना मैंने उमर का इस वज़े से कहा क्योंकि आपने जैसे सवारी की घोडी की है ना तो नौ जवान भी मुश्किल से शायद ऐसे सवारी कर पाता है और आपने तो इतनी उमर में पहुंच के इतनी जबरदस्त सवारी एर की जर्मा जी बात बताऊं सुन्नों एक मैं मान पर गया पाड़ा में ओथे साड़े अटलवे अरी बाजवाजी ने सकूल बनाया है तो बड़े बड़े तकड़े हच्छे अच्छे करांदे बच्चे उस सकूल में दाखलने ओ बच्चे उन्ना दा एक बहुत बड़ा होस समुन्दर बंगों बना चेटला जेड़े आप बच्चे फट्टियां ते चड़के शाड़ा लगां देने और शरीर नूं पुठ्ठा से दा मोड़ देने तो बच्चे तीम आउं दी थी तो मैं ना बच्चा बल बेख्या बेखके मैंने पुठ्ठी शाड़ लगाई ना सरीर मोड़ के तो बच्चे सारे मेरे पास आए मैंनू कहने जी ये ऐसा तजारबा ऐस उमर देविच मैं कह सरीर तो एक कच्चा कहा होता है जि मैं मर जी इसको लाओ ओसे लोटी लाग जान दा है और सरीर नूं मेंत चाहिए सरीर नूं खराक चाहिए तो मेरी 55 सा बरस की उ नूंर हो गई है और एक तो मैं तड़ी चीज तो बहुत चलूं तड़ी चीज बहुत गट खाऊं में दूसरी रोटी तो असल मैं अठपेरी खामा ज्यादा मैं रोटी भी नहीं खाऊं और दुद्द पीलिया चाह पीली और कोई होर चीज मारी मुटी खाली भड़फलू मेरा दिल करे तो ओद़ी इसते लगाम पवाई दा है और दो मिंट नाले तो इसका रांजा राजी कर लई दा है तो नाले आपका बरवेस्ट आज तो मैं बहुत चर्तों इसते स्वारी करी साल तो क्यों कि दो चार दिन चड़ दे तो पट भी दुख देने ओ जनवर भी मत नहीं लेंदा वो आबदी मत नाल तोरदा है असवार आबदी मत नाल पालदा है और होने इसते मैं चड़ाई करूं जदो करूं तो दो देनाची मेरे नाल रमती होजेगी और जिद्दा मैं तोरूं ओद्दा ये तोरूं जिद्दा ये तोरूं ओद्दा ही मैं इसकी बात मननू ए तो हले तकरेशनार मेरा दमाख नहीं मिलया क्यों कि मैं तो साल तो आके अजस्वारी करी जे बच्चा चड़दा है ये अलड माता है इनन तो ये हुंदा भी गोड़ा बज्जे टाप हो जावे चायो हो चाल चो पट्ट्या जावे इनन ये नहीं हुंदी के भी तो नखरे नाली सोनी लग दितुर दी है और जे जनानी चाना खरा नहीं गोडी चाना नहीं नौजवान बच्चे जना खरा नहीं ओ आफदा वैर्स बनाके नहीं तुर सकदा तो फिर उसकी जवानी किसकम की तो असी तो सदा शौक दिल में रखते हैं और जवानी नू जवानी हो आप और फिजिकल भी फिट काफी हो तो महंजी जैसे अभी आपने बताया कारण है ना यह बेचनी भी है क्योंकि सामसमाई वाला कोई है नहीं संभाल वाला तो व्यपार करते हो है ना तो व्यपार मतलब अब तक कितनी घोडियां बेच चुके होगे कितनी ले मैंने तो लाखाइं गोडगा आगा तो लाखाइं बेच गा जाद मैनू पता लग जावे यह मेरा जनबर हच्छे करे जाओगा हच्छे सेवा बाले कर जाओगा तो वो तो मैं दे देने है क्यों कमाई एजडी कमाई तो अजकल इन जनबरां दी माड़ा बंदते ना नू म मन्डी तही खर्च बड़ा आजननदा है ओदा फिर रेने तो भी खर्चा घते तो वड़ी तकड़ा अंदर रहता है जो को सहा बंदता है दो सकाि लो हए बपार है माड़े का तो वड़ी ठ crypt़वास्ता हा ति होडी होडी मन्ड़ी शच मेरा ऊपश्पैँ जाकर सानू मतल वाले लोग भी इतनी जित देते हैं इतनी विसाड़ा बाबा है और पजाब दे लोक तो बहुत ज़ाद ही मेनो प्यार करना तो पर वैसे मैनो जूपी भी देशी गी लेवेगा और मेरे ना बहुत हची मत मिल दी है मेरे वास्ते आहन जूपी वाले आनंगे लोडी के मिले में कोई मेरे वास्ते गोड लियाएगा कोई मेरे वास्ते देशीगी लियावेगा कोई राश्तान अला देशीगी लियावेगा गाग्यादा और बच्चे वाले मेरी फोल सेवा करना और मैं भी आफ़े सरीर नो बना के रखाँ अच्छा अब तक जैसे बात करें आपकी गोड़ी की है ना सबसे महंगी कितने रुपए तक की बेच दी होगी आपने मेको गोडी की कीम्तता कोई होती नी कीम्त लैने वाला जे जानता है गोड़े की कदर नू तो फिर इसकी कीम्त नी पुछदाओ और कीम्तत जे कोई करोडर पिये दा भी गोड़ा खृद्दाए ता ओधी भी कोई कीम्त नहीं क्यों के गोड़ा मतदा होवे गोड़ा जानता होवे आपके मालक नूँ उस दिंगा जड़िगा छर्ता गोड़े किंगा पूर्गा होण और आसले ते कैम होवे एक गोड़ा ऐसा भी है के जे कोई कवे भी देशी गऊदे तीका परा के असी अमरीकी बच्छा जा बच्छी लहले ने हैं तरी अब देशी गऊद्रीस करें अबिलकल देशी करें, में बंगषता थे थे योट होगती बच्छल आत्यशन इसक अधालिका होख्य जाला है झाण आ viveki कि आज तो नुगरा मिशूर हो गया अगे तो मेना था जे कोई बच्चा किसे दे आखे ना लागे दा तो बुजुर्ग कहते सी ये तो साड़ा नुगरा लिख ले है तो आज तो नुगरे दी मुल पह गया और जेड़ा भला मानसा है उसकी कदर गड़गी भाई आज खल तो पता नहीं कैसा जवान ना आया ते पिछे के आउन है नमी पीड़ी नमे इसके काम है भाई ना तो ये किसे की बाती मन दे है ना ये किसे की बात दे मंगरी लाग दे है आज दे बच्चे नुपुछ लो किसे बच्चे नुपुछो ओ केंदा है ए तो नुगी पत रागे तो उसके नहीं सोचा बद गए पर एक बात मैं बिलकुल कहूं कि जड़ी हुंदी जबानी है टाही दिन दी होती है बाड़े दिन की नहीं होती हां मैं कहने है आपके आपनों कहने भी जबानी आजबी साथे ते जोर है पच्वंजा साल दी उमर में भी जोर है पर यह तो खेती बाड़ी बाड़ा वास्ते बणी थी करसान वास्ते मजदूर वास्ते ू खाक नू उस दिन आल कम करता था आज प्यमते भी लगाती पोस्त भी लगाती और मेडिकल नचे बद गे तो मेडिकल जो नचे है बच्चा नहीं खोरी जन्देने कोई समय कागी कोई मतलब गोडगा आगगा कोई कोशा आगया मेरा ये भी अपील है सरकारा नू भी है जिगा चीज़ा तो लगाम लगाऊन मेडिकला थे और जो खाने वाली चीज़ा है फीम पोस्त मैं तो पजावदे मुख मंतरी चनी जी नू भी अपील है मेरी के ना लोका नू करसान नू जे तुसी मतलब काम जाप करना करसान नी ता इनना नू फार्म दते जान ये आपका फीम पोस्त दा कम चलावन भी जन ए साड़ी कतर तीदी उगर नबाली चीज़ा है ते ते अगा के ते फीम नालवी बड़ी दवाई बन दी है ते जो पोस्त है उस दे नालवी आसाड़ी नौजवान पीड़ी बच सकती है अच्छा बाबाजी एक बात मुझे आप बता रहे थे भी के कुछ लोग होते हैं समाज में जो गोडियों को है ना डंडे के सारे पर नचारते हैं माथां टीक वात लाता होना तो उन्हें क्या कहना चाहें यह यह तो बाते है की डंडे के जोर नालव दुनिया नं ранती हो जो भी कूप लोक बोको कहएते ने गोडे को मथा टकाते हैं कम चल दीना चाढ़ा है उत डंडे नाल नाचती है और जे किसे ने बेखना है तो गोडे नू रमज नाल नचावे रमज गोडे को दमाख नू पावे तो गोड़ा आपकी मरजी नाल तुरे आपकी मरजी नाल हसे तो उसका बड़ा सवाद होता है जो गोडे का पाग होता है बहुत उच्चा होता है जो मननण वाले बज़ुर्गा ने मनने हैं तो गोड़े को मर्द मनने हैं तो जे इस मर्द को मत्थाइट काना था तो फिर पकंबर एडेडे यहां गोड़ें दे उत्ते सवारी करके गएने साथे दसमें पाच्छा और बाबाराम जी और गुगा यार पीर जी और किस किस जो बज़ुर्गा ने थलेता आ रहें यह तो एना की कदर जड़े गबाउंदे है तो खुद ही आपकी कदर नो आप गबा लेंगे तो अभी आपकी गोड़ी है जो कौन सी नसल की है और कितना सुआ होगा यह सुआ था दो सुआ सी तो उमर इसकी सब एक चार साल दी होगी यह प्योर मारवारी गोड़ी है और बेरी मेले तो आई थी चोटी जी उद्धर दी जम्म पाला है पर पहला बाले बज़ुर्गता ऐसे कहते सी के जो गोड़ा सिंदका जो गोड़ा बलो तरे का जो चाल तुरेगा जिगरी चाल तुरेगा उना को कोच दी लोड़नी सी प पर होन वाला जो गोड़ा है ना होन आड़ा ता पहरांदा भी कच्चा है त्यक्खांदा भी कच्चा है और दो देना चे गोड़ा पिछक जाता है पर गोड़ा तो ही होता है और जो गोड़े का सरीर दसे होना मेरी गोड़ी घड़ी है इसका पुड़ा अडबताएगा श इसका नाम गोड़ी है और प्याओर मारबाड़ी है प्याओर नसल चो है प्याओर नसल दी गोड़ी है ओ गोड़ी नहीं कि विजामत अलवेदा प्याओर किसे होर नसल दा है मां किसे होर नसल दी है ऐसे नहीं ए बहुत सही कलास होया है और सही नसल दे विचो नसल पैदा हो रिजनल नसल मारवारी है या इसकी कीम्त कोई देझा सका है कि मैं कीम्त मगूँ तक देंस सक ता पर जो जो जाएगा पहला अथ्टूर चीजूर ऑर फीर अमेनोपटा लगेगा भी यह घुड़ी जाकर इसका मैं N पिर में इसनों जिनना लग गया तो ने चे देदू मिन्नों डाईला कर पिया दन्दे सी इस बशेरी का चोर मारते जिमीदार थी तो ओधो मैं नहीं दिती तो उनने बड़ा फेर भी सनिया कर लिया थी विहोर कोई का सरत कडलो तो जे कोई ऐसा समझदार जिमीदार करसान आ जानदा है रखन वास्ते शोक वास्ते कोई कराना आ जानदा है तो फिर मैं गोड़ी दे दूं तो किसान वाईयों यह हैं महंत जी जो की इनके पास काफी शांदार घोड़ी है और बोल रहे हैं कि यह विकाऊ है मगर अच्छी परवरिश वाला होगा तो मतलब कीमत है जो वो उस हिसाब से तैह हो जाएगी और जो भी जानकारी लेनी है स्क्रीन पर नंबर चल रहा है सीधा संपर्क करें सीधा अपनी जानकारी हासिल करें तो अगली बार फिर आजन होंगे नई वीडियो नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद